Hello friends, Monas gourmet kitchen की तरफ से आप सभी को गणेश चतुर्थी की ढेर सारी बधाई। तो आज की रेसिपी गणपति जी को समर्पित है। दो तरह के modak बना रही हूँ जो आपको पसंद आएंगे। सबसे पहले मैं ले रही हूँ एक कप डेसिकेटेड कोकोनट, या आप जो सूखा नारियल रहता है ना उसको भी आप इस तरह से पीस के डाल सकते हैं। और इसमें मैंने लिया है हाफ कप कंडेंस मिल्क। आप चाहे तो पिसी हुई शक्कर भी डाल सकते हैं, लेकिन इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। और मैं साथ में ले रही हूँ वन फोर टीस्पून इलायची का पाउडर। इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम बैटर की कंसिस्टेंसी देखेंगे, ये ड्राई रहेगा तो जो बाकी का कंडेंस मिल्क है वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो टोटल हाफ कप मैंने कंडेंस मिल्क लिया है और वन कप लिया है डेसिकेटेड कोकोनट। सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक थोड़ा सा थिक बैटर इसका बना के हम तैयार कर लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये काफ़ी थिक हो गया है, यही हमें चाहिए। तो अब ये बहुत अच्छे से हमारा बैटर तैयार हो गया है। तो अब इसमें से ना हम क्या करेंगे, इस तरह से ना लोई लेके छोटे-छोटे से गोले बनाएंगे। उसमें एक छोटा सा होल करके ना मैं ये ले रही हूँ गुलकंद। गुलकंद ऑप्शनल है, आप अगर स्किप करना चाहें या नहीं डालना चाहते तो ना डालिएगा। तो गुलकंद डालने के बाद मैंने इस तरह से गोल गोल इसके पेड़े बनाए और फिर इसकी ना हम modak की शेप देंगे। तो हम ऊपर से इसको हल्का हल्का से ऐसे गोल गोल प्रेस करते हुए ना नीचे से थोड़ा मोटा और ऊपर से थोड़ा सा पॉइंटेड, जैसे कि modak की शेप होती है ना, ऐसे हम धीरे धीरे से इसकी शेप देते जाएंगे। मैंने ली है टूथपिक। टूथपिक से ना इस तरह से हम डालेंगे तो थोड़ा सा कर्व आ जाएगा, जैसे modak की शेप रहती है ना वैसे ही इसका देखने में लगेगा। मैंने ली है चेरी। ये चेरी देखने में और खाने में दोनों ही तरह से बहुत अच्छी लगती है और बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं। तो मैंने चेरी लगा दी है और इसकी इस तरह से ना modak की शेप रेडी हो गई है। अब मैं इसमें ना गुलाब के ना सूखी हुई पत्तियां हैं, एकदम छोटी-छोटी सी, मैंने इसको तोड़ के इस तरह से इसमें लगा रही हूँ, जो कि देखने में ये modak हमारा बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो थोड़ा-थोड़ा सा इसमें लगा देंगे।
और इसी तरह से बाकी के जो modak हैं वो भी इसी तरह से हम बना के तैयार करके रख देंगे। मैं बैटर को हाफ यूज़ करूँगी फ्रेंड्स, ये मैं पूरा बैटर इसमें यूज़ नहीं करूँगी। मैं आधे modak ये वाले बनाऊँगी और आधे मैं बनाऊँगी दूसरी तरह के modak. तो रेसिपी को आप बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा, दूसरे modak भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाले हैं। तो मैंने ये वाले modak सारे बना के तैयार कर लिए हैं। मैंने ये modak बना के तैयार कर लिए हैं। मैं ले रही हूँ चांदी का वर्क। ये भी लगाने से ना इसकी जो एक शो है और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। मिठाइयों में देखते हैं ना, महंगी महंगी मिठाइयाँ होती हैं और उनमें चांदी के वर्क से उनमें चार चांद लग जाते हैं। तो हम भी अपने modak में चार चांद लगा रहे हैं। तो मैंने इसमें चांदी का वर्क भी लगा लिया है। देखिए बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत ये हमारे modak बन के तैयार हुए हैं। देखिए लग रहे हैं ना जैसे हम हलवाई से लाए हैं बहुत महंगी वाली मिठाई। तो ये वाले हमारे modak बन के तैयार हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं दूसरे modak बनाना। तो गणपति जी को देखिए मैंने ये modak रखे हैं, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं।
तो दूसरा हम modak बना रहे हैं, इसके लिए मैंने लिया है ड्राई फ्रूट। इसमें काजू, पिस्ता और बादाम मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है और इसमें डाल दिया है। आधा कप मैंने ड्राई फ्रूट लिया है और सब ना मैं उसी वाले बैटर में मिक्स कर लूँगी। अच्छे से इसको मिक्स करने के बाद में हम इसकी भी modak की शेप बनाना स्टार्ट कर देंगे। फ्रेंड्स, मैंने modak बनाने के लिए कोई भी modak का मोल्ड नहीं लिया है, मैं हाथ से ही बना रही हूँ। तो अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो टेंशन मत लीजिए, आप इसी तरह से शेप बना के भी modak बना सकते हैं। पहले वाले हमारे गुलकंद के modak थे और अब मैं ये बना रही हूँ, मैं ये ड्राई फ्रूट के modak है। एक ही बैटर में दो तरह के modak बना रही हूँ और जिनका टेस्ट भी दोनों का अलग है, क्योंकि उसमें आएगा गुलकंद का टेस्ट और इसमें आएगा ड्राई फ्रूट का टेस्ट। तो बहुत इजी है देखिए बनाना। मैंने एक ही बैटर यूज़ किया है, कम से कम टाइम में बना है, जल्दी से एकदम झटपट रेसिपी। तो दो modak एक साथ में बनाए हैं इस तरह के। तो आप भी गणपति जी को इसी तरह से प्रसाद चढ़ाइए। गणपति जी का modak बना के उनका फेवरेट है, तो मैंने ये बना के रखा है। आप भी इस तरह से बनाइए, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये मिठाई बनती है। अब मैं इसी तरह से सारे modak बना के तैयार कर लेती हूँ। एक छुटकू सा ये देखिए लास्ट हमारा modak बना, बड़ा ही प्यारा सा। चांदी वर्क लगा रही हूँ, इसको भी सजा देते हैं चांदी के वर्क से। और इसमें फिर मैं लगा दूंगी ड्राई फ्रूट, क्योंकि ड्राई फ्रूट modak है ना, तो इसमें ड्राई फ्रूट लगा दूंगी। तो इसमें मैंने वही थोड़ा पिस्ता, बादाम और काजू लगा लिया है। बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रहे हैं ये वाले modak भी, और दोनों ही modak का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए, ये modak बनाना बहुत आसान है। तो मैंने सारे इसमें भी ड्राई फ्रूट लगा लिए हैं और हमारे ये वाले modak भी बनके तैयार हैं। आप देख सकते हैं ये भी कितने खूबसूरत लग रहे हैं। मैंने इन्हें गार्निश किया है ड्राई फ्रूट के साथ में और रोज़ पेटल्स के साथ में। तो देखिए हमारे modak तैयार हो गए हैं बनके। मैंने गणपति जी को प्रसाद चढ़ा दिया है। देखिए देखने में कितने ही खूबसूरत लग रहे हैं। तो मेरे तो दोनों मैंने modak बना के तैयार कर दिए हैं। अब आप भी जल्दी से ऐसे ही modak बना के गणपति जी को प्रसाद चढ़ाइए। गणपति जी के modak के लिए फ्रेंड्स एक लाइक तो बनता है ना, तो मेरी रेसिपी को लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर आपको पसंद आए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा।
प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलना।